अलो दोस्तो मैं विकाज और आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में दोस्तो मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि कैसी हम लोग चैट GPT के द्वारा चैट Box यानि की चैट Bot option अपनी WordPress website में add कर सकते हैं दोस्तो पहले मैं एक example दिखा देता हूँ दोस्तो आप लोग देख रहे हैं ये एक WordPress की website है और यहाँ पर एक चैटिंग का option है यानि की आप लोग website owner से चैटिंग के थुरू immediately जुड़ सकते हो अपनी requirement अपनी services के बारे में immediately जान सकते हो दोस्तो तो दोस्तो इस तरीके का chatbot हम लोग chat GPT के थुरू कैसे create कर सकते हैं अपनी WordPress website में दोस्तो तो कि ये जो chatbox है किसी third party website के थुरू है दोस्तो लेकिन मैं आज आपको third third website के थुरू third party website के थुरू add करके नहीं दिखाने वाला हूँ बलकि chat GPT के द्वारा आपके सामने बिर्कुल एक नया chatbox create करूँगा आपकी website के लिए और आपकी website में integrate करके दिखाने वाला हूँ दोस्तो तो दोस्तो उसके लिए सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है अप प्लागिन पे क्लिक कर देना है प्लागिन पे जाकर add new प्लागिन करना है दोस्तो आपको एक प्लागिन यहाँ पे डाउनलोड करना है जिसका नाम है AI पावर या आप chat GPT भी डालेंगे तब भी यह प्लागिन इजीली आ जाएगा AI पावर चैट GPT लेख सकते हैं यहाँ पर आपको इस प्लागिन को डाउनलोड करना है दोस्तो इस प्लागिन के ऑथर का नाम और यह लोगो ध्यान रखना सिंपल इसको install कर देना है दोस्तो और इसको install जब हो जाएए इसको activate कर देना है जैसे ही activate हो जाता है दोस्तो आपको इसके AI engine में जाना है और यहाँ पर API की add करना है अब API की कहां से मिलेगा दोस्तो तो API की आपको मिलने वाला है दोस्तो आपको Google पर जाना है और chat GPT जैसे ही आप type करेंगे जो सबसे पहली website आ जाती है दोस्तो यह chat GPT की official website है यहाँ पर आपको try chat GPT करना है और इस website के अंदर आपको account create करना है अगर आपने account create नहीं कर रखता है account create करने के लिए आपके पास एक Gmail का account होना चाहिए उसके थुरू आप इस website के अंदर easily account create कर पाएंगे sign up कर पाएंगे जैसे ही आप sign up कर लेते हैं account create कर लेते हैं दोस्तो उसके बाद आपको यहाँ पर option देखेगा get your API की जैसे ही आप इस पर click करेंगे दोस्तो अगर आपने account create कर रखता है तो आप इस page पर automatically आ जाएंगे और यहाँ पर आपको option दिख जाएगा create new secret की अपनी secret की generate करने के लिए आप generate करेंगे इसको poppy करना है simple और आपको इसको यहाँ पर paste कर देना है उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर इसको save कर देना है तो इस API की के द्वारा आप chat GPT के through connect हो जाते हैं दोस्तो उसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है आप left hand side पर AI power का option देखेंगे उसके अंद आपको chat GPT का option दिखने वाला है आपको chat GPT पर जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर with get में जाना है दोस्तो और with get में जाने के बाद आपको इसको यहाँ पर yes करना है yes करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे option आते हैं language क्या रखनी है tone कौन सी रहनी चाहिए style कौन सा रखना है custom icon अगर आप choose करना चाहते हैं तो वो भी use कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर custom icon यूज कर रहा हूँ जो chat जैसा icon लगे तो मैंने हाँ पर यह upload कर लिया है upload हो चुक है इसको use कर लेना है दोस्तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इसका color font size जो भी आप यहाँ पर करना चाहते हैं easily कर पाएंगे आपको use abtar यहाँ पर भी लिखना है तो आप यहाँ से फिर से custom लिख सकते हैं और अपना खुद का picture भी यहाँ पर pick कर सकते हैं मैं मैं यहाँ पर खुद का picture लगाने वाला हूँ मेरा यहाँ पर picture मेरे system के अंदर मुझे ढूनना पड़ रहा है और मैं इस picture को यहाँ से pick कर लिखा हूँ और मैंने इसको use कर लिया है easily use यहाँ पर कर लिया है और कुछ नहीं करना है voice chat का option है तो बोलकर भी voice chat भी हो सकता है यहाँ पर microphone का color stop color वो सब है यहाँ पर आपको और कुछ नहीं करना है simple यहाँ पर save कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर save कर देंगे दोस्तो तो आपको यहाँ पर sample दिखने वाला है यानि कि देख रहे हैं यहाँ पर मेरी picture लगी हो यह officially और यहाँ पर text लिखा हुआ है और ask me anything type messages जो भी आप message type करना चाहते हैं जैसे की hello तो देख रहे हैं AI type कर रहा है तो अगर आप लोग इन parameter को भी change करना चाहते हैं तो भी आप easily यहाँ से कर सकते हैं custom text AI की जगा आप अपनी website का नाम लिख लीजेगा मेरी website का नाम इन्फो टैक है AI thinking की ज़रा यहाँ पर मैं typing लिख रहा हूं typing लिख रहा हूं placeholder type your messages जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है enter your messages यहाँ पर भी आप edit कर सकते हो powered by भी चाहते हैं तो powered by भी लिख सकते हैं otherwise नहीं इसको save फिर से कर देता हूं तो दोस्तों इतना करने के बाद आपको यहाँ पर token handle कुछ नहीं करना है logs content simple template इसको मैंने save कर दिया है और अब मैं इसको यहाँ पर refresh कर रहा हूं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो automatically यहाँ पर वो icon chat बाट का icon बनकर आ चुका है और यहाँ पर यह option है और यहाँ पर अब easily कोई भी user जो इस website को visit करता है अगर उसको कुछ भी पूछना है तो यहाँ type करकर मुझसे easily connect हो सकता है और मैं उसके answer directly इस chat box के तुरू दे सकता हूं दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो भी पसंद आया होगा अगर पसंद आया है दोस्तों तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्क्राइब कर दीजेगा क्योंकि इस चैनल पर डिजिटल मार्केटिंग आट सोलूशन मिलने वाला है दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वी पहले है देवा कि आपर कि आपटे कर